दोस्तों मेरे को राजनीती करनी नहीं आती, मेरे को पॉलिटिक्स करनी नहीं आती, मैं सीधा साधा छोड़ा हूँ, मने काम करना आवे, मेरे ते कितना है काम करा लो, दिल्ली में हमने स्कूल ठीक कर दिये, सरकारी स्कूल, सुना आप लोगों ने दिल्ली के स्कूल शांदार हो गए, किस किस ने सुना, आद खड़े करके बताओ, दिल्ली में सरकारी स्कूलों में गरीबों के बच्चे पढ़ते हैं, बाई साथ, गरीबों के बच्चे सरकारी स्कूलों में पढ़ते हैं, पहले दिल्ली के सरकारी स्कूलों का बहुत बुरा आल था, जैसे अर्याने के स्कूलों का बुरा आल है, अर्याने में भी सरकारी स स्कूल इतने शामदार कर दिये आप कहोगे केजरेवाल अपनी बढ़ाई खुदी कर रहा है इस बार हमारे सरकारी स्कूलों के नतीजे 99.7% नतीजे आए है 99.7% इतिहास में 70 साल के भारत के इतिहास में सरकारी स्कूलों के नतीजे ऐसे नहीं आए और भाई साब इस साल 4 लाख बच्चों ने प्राइवेट स्कूलों से नाम कटा के सरकारी स्कूलों में भरती कराएं अपने बड़े-बड़े अब अमीर लोग भी अपने बच्चों को सरकारी स्कूलों में बेज रहे हैं बड़ी बात है बाई साब है की नहीं है अभी दो साल पहले अमरीका के राष्ट्रपती, अमरीका तो दुनिया का सबसे बड़ा देश है, सबसे शक्तिशाली, अमरीका के राष्ट्रपती इंडिया आये थे, जब वो इंडिया आये, तो उनकी पत्नी भी उनके साथ आई थी, पत्नी का नाम है मिलेनिया ट्रम्प, ट्रम्प साब आये थ से मिलने, तो जब उनकी पतनी भी उनके साथ आई, तो उनकी पतनी मोदी जी को बोली, मैंने केजरी वाल के स्कूलों के बारे में बहुत सुना है, मैं उसका स्कूल देखना चाहती हूँ. मोदी जी ने बहुत समझाया, बेहन मांजा, केजरी वाल के स्कूल में ना जा, मैं अपने स्कूल दिखा दूँगा, मैं बीजेपी वालों के स्कूल दिखा दूँगा, मैं प्राइवेट स्कूल, बोली ना मैं तो केजरी वाल के स्कूल देखूंगे. माननी नी वो वो माननी नी मोदी जी की बात वो हमारे स्कूल देखने आई बड़ी बात होगी भाई साब अमरीका के राष्ट्रवति की पतनी केजरीवाल के स्कूल देखने आई कुछ तो करी रखा होगा हमने कुछ तो करी रखा होगा हमने मैं पूछना चाहता हूं यह अरियाने के खट्टर साब के स्कूल कॉन देखने आया? कोई आज पोडोस का कोई श्री लंका वाला ही आ गया ओ देखने? कोई चलो बाहरवाले छोड़ो कोई अपने देश का कोई देखने आया ओ इनके स्कूल? अबे कुछ करोगे तभी तो कोई देखने आएगा तुमारे स्कूल